नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत ही उम्दा होंगे और इंतजार कर रहे होंगे कि सर जी आज तो राष्ट्रपति का चुनाव बता ही दो। आओ देखते हैं कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव आखिर कैसे होता है, किस तरीके से भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। आइएगा, आपका समय नहीं व्यर्थ करूंगा, सीधे बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति के चुनाव की रीति के बारे में और देखेंगे आर्टिकल नंबर पचपन कहता है राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति। आखिर राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका क्या होगा, यहां पर फॉर्मूले बताए गए हैं और वो वाली बात भी बताई गई है कि एकल संक्रमणीय समानुपातिक वाला होगा। आइएगा पढ़ाता हूं आपको, सिखाता हूं। देखेंगे बेटा आर्टिकल पचपन में पहले नंबर पे कहा गया है जहां तक साध्य हो राष्ट्रपति के निर्वाचन में भिन्न भिन्न राज्यों के प्रतिनिधि के मापमान में एक रूपता होगी। जहां तक पॉसिबल हो यूपी झारखंड के जो मतदाता हैं उनको समान करने की व्यवस्था करो। नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, जहां तक पॉसिबल हो ऐसा फॉर्मूला बनाओ कि हर जगहों पे क्या हो, प्रेजेंटेशन समान हो। इसे समानुपातिक आप समझ लीजिएगा, प्रोपोर्शनल समझ लीजिएगा। अगले पॉइंट में क्या कहा गया, राज्यों में आपस में ऐसी एकरूपता तथा समस्त राज्यों और संघ में समतुल्यता प्राप्त कराने के लिए संसद और प्रत्येक राज्य की विधानसभा का प्रत्येक निर्वाचित सदस्य ऐसे निर्वाचन जितने मत देने का हकदार है उनकी संख्या निम्नलिखित रीति से अवधारित की जाएगी। यहां बस इतना लिखा है कि इस बात को लागू करने के लिए सांसद और विधायकों के मतों को समान करने की एक रीति दी गई है, उसे पढ़ लो। आओ पढ़ लेते हैं क्या रीति दी गई है, कैसे रीति है। एक चीज क्लियर हो गई कि विधानसभा के सदस्य और सांसद वोटिंग में हिस्सा लेंगे, एम एल सी नहीं लेंगे, जनता हिस्सा नहीं लेगी। आ जाओ क्या कहते हैं भाई, यहां पर जो नियम बताया गया, पहला नियम थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे क्योंकि फॉर्मूला है और कहो मैं पहले फॉर्मूला लिख देता हूं ताकि आपको अच्छे से याद रहे चलेगा। मैं पहले लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे। जो एम एल ए का वोट होगा वो वोट बताया गया कि राज्य की जनसंख्या डिवाइड करेंगे एम एल ए, लेकिन कैसे, वहां के जो निर्वाचित विधायक है इंटू एक बटा एक हजार। यही फार्मूला इसमें लिखा हुआ है। कैसे लिखा हुआ है मैं आपको पढ़ के सिखाता हूं, पढ़ के सुनाता भी हूं। किसी राज्य की विधानसभा के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य, मतलब विधानसभा का निर्वाचित सदस्य यानी कि विधायक यानी कि एम एल ए, एम एल ए के पास वोट पावर कितनी होगी, कह रहा है जितने की एक हजार के गुणित उस भागफल में गुणा एक बटा एक हजार, गुणा एक बटा एक हजार, ठीक है।
भागफल में हो जो राज्य की जनसंख्या को, राज्य की जनसंख्या, राज्य की कुल जन, उस राज्य की पर्टिकुलर जिस विधायक की बात है, जिस राज्य के विधायक की बात है वहीं की जनसंख्या, जैसे यू पी तो यू पी की जनसंख्या चौबीस करोड़ छब्बीस करोड़ जो भी है, को उस विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या से भाग देने पर आए। एम एल ए, वहां के जितने निर्वाचित विधायक हैं उनसे भाग दे दो। और अगर भागफल पांच सौ से ज्यादा आ रहा है तो कोई बात नहीं, पांच सौ से कम आ रहा है तो उसको वैसे ही छोड़ देना है, पांच सौ से ज्यादा आ रहा है तो एक और अपनी तरफ से जोड़ देना है। वही बात आगे बताई गई, वो मैं आपको सुनाता हूं। क्या है, यदि एक हजार के उक्त गुणित को लेने के बाद, एक हजार से गुणा करने के बाद शेष पांच सौ, यानी कि इससे इसको भाग देंगे तो टोटल अगर पांच सौ से कम है, यानी कि चार सौ निन्यानवे है, पांच सौ से कम नहीं है मतलब पांच सौ एक, तो उपखंड का में यानी कि इस एम एल ए में निर्दिष्ट प्रत्येक सदस्य के मत की संख्या में एक और जोड़ दिया जाएगा। जैसे कहने का मतलब यह है कि यहां टोटल संख्या कई करोड़ में है, यहां कई कई सौ यानी चार सौ तीन यू पी की मान लीजिएगा, यू पी में चार सौ तीन विधायक और जनसंख्या चौबीस करोड़, भाग देंगे तो हो सकता है कि भागफल शेष बच जाए पांच सौ एक, तो पांच सौ एक, तो इस पांच सौ एक की वजह से जो ऊपर रिजल्ट आ रहा था उस रिजल्ट में एक और जोड़ देना है आपको, और इस भागफल का कोई मतलब होने वाला फिर आपका क्या हो जाएगा, नहीं रह जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये बात समझ में आ गई होगी। मैं जो बताना चाह रहा हूं, जब आप संख्या से ऊपर वाले में भाग दे रहे थे और रिजल्ट ज्यादा बच रहा था, शेष पांच सौ से ज्यादा है, अरे वही बात है यार, दशमलव पांच से ज्यादा है तो एक जोड़ दो, दशमलव पांच हटा दो, पांच से कम है, भाई नियम वही वाला यहां पे लागू है बस, और कुछ नहीं। आओ आगे देखते हैं। ये बात किसकी हो गई, ये बात हो गई विधायक की। अब अगर सांसद के वोट की बात करें तो एक सांसद का वोट क्या होगा, जितने भी भारत के विधायक हैं सभी विधायकों के मत को जोड़ लो, सभी एम एल ए का मत डिवाइड सभी निर्वाचित सांसद, चाहे लोकसभा का हो चाहे राज्यसभा का, लेकिन निर्वाचित शब्द याद रखना है, निर्वाचित से ही काम बनेगा, यही इसमें लिखा है, पढ़ा देता हूं आपको। संसद के प्रत्येक सदन के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य के मतों की संख्या, मतलब चाहे राज्यसभा का हो चाहे लोकसभा का, उसकी संख्या वह होगी जो उपखंड का यानी कि पीछे विधायक वाले और उपखंड का वही पांच सौ से भाग देने के बाद के अधीन राज्य की विधानसभा के सदस्यों के लिए नियत कुल मतों की संख्या को, जितने उनके मत हैं उस संख्या को पकड़ लो, सारे विधायकों के मत को पकड़ लो। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या, मतलब मनोनीत वाले नहीं लेने, कला विज्ञान साहित्य से जो मनोनीत होते हैं, या पहले आपने कभी सुना हो एंग्लो इंडियन होते थे, अब तो नहीं होते, तो उनको हटा देना, उनको राष्ट्रपति के चुनाव से बाहर कर देना है।
निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या से भाग देना, ये कुल संख्या है सांसदों की, लोकसभा राज्यसभा की, इसी से मैंने भाग दिला दिया, तो जो रिजल्ट आएगा वही रिजल्ट एक सांसद का मत मूल्य होगा। याद रखना, विधायकों के मत का मूल्य अलग अलग होता है और सांसद के मत मूल्य एक होते हैं, चाहे राज्यसभा का हो, चाहे लोकसभा का, चाहे यूपी का हो, चाहे बिहार का हो। अधिक भिन्न भिन्न को गिना जाएगा और अन्य भिन्नों की मतलब वही है कि ऊपर ऊपर का पकड़ लिया जाएगा, नीचे जो बटे में आया है, जैसे यहां शेष बच रहा था तो एक जोड़ने का था, इधर शेष बच रहा उसको हटाओ बाहर करो, उससे कोई मतलब नहीं है। इसी बात को और आगे फिर बताया गया कि चलो वोटिंग तो आपको क्लियर हो गई, अब आप ये समझो कि तरीका कौन सा लागू हुई है। अप्रत्यक्ष वाला जो आनुपातिक वाला वो यहां पे लिखा हुआ है। राष्ट्रपति का निर्वाचन आनुपातिक फिफ्टी फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट ज्यादा वोट होनी चाहिए, टोटल वैध मतों का आधे से ज्यादा वाली बात है। प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय, देखो आनुपातिक एकल संक्रमणीय, सिंगल ट्रांसफरेबल जिसे कहते हैं, मत द्वारा होगा और ऐसे निर्वाचन में मतदान कैसा रखा जाएगा, गुप्त रखा जाएगा। जनसंख्या की गड़बड़ी हो रही थी तो यहां वो भी लिख दिया गया कि उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के हिसाब से राष्ट्रपति का चुनाव होगा, लिखा यहां पे। जनसंख्या इस अनुच्छेद में जनसंख्या पद से ऐसी अंतिम पूर्ववर्ती जनगणना में अभिनिश्चित की गई है, जनसंख्या अभिप्रेत है जिसके सुसंगत आंकड़े प्रकाशित हो गए हैं, परंतु इस स्पष्टीकरण में अंतिम पूर्वगामी जनगणना के प्रति इसके सुसंगम्य आंकड़े प्रकाशित हो गए। वही आगे यहां पे लिखा भी है कि निर्देश का जब तक कि सन दो हज़ार छब्बीस चौरासीवें संविधान संशोधन के द्वारा कहा गया है कि अब जो भी चुनाव होंगे उन चुनाव तक कौन सी जनगणना लागू रहेगी, राष्ट्रपति के चुनाव में उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना यूज होती है, याद रखेंगे उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना का प्रयोग होता है राष्ट्रपति के चुनाव में। ये कब तक रहेगा, ये यहां पे लिखा है, yes yes okay thank you. अर्थ लगाया जाएगा कि वह उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के प्रति निर्देश है और ये कब तक रहेगा, चौरासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार एक के तहत दो हज़ार छब्बीस तक इसको माना जाएगा। ये पच्चीस साल तक के लिए बढ़ा दिया गया था। आज भी राष्ट्रपति के चुनाव में यही प्रक्रिया क्या होती है, लागू है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी कि राष्ट्रपति के चुनाव में कैसा होता है। एक तो वैध मत वाला भी आपको यहाँ पे अपने आप से याद रखना है। आनुपातिक का मतलब पचास परसेंट से ज्यादा वोट होने चाहिए, टोटल वैलिड वोट का क्या करना है, पचास परसेंट से ज्यादा जिसको मिलेगा वही व्यक्ति चुनाव जीतेगा। अगर नहीं हो रहा है तो एकल संक्रमणी के माध्यम से जिसको सबसे कम मत मिले हैं उसको चुनाव से बाहर किया जाएगा, बाकी लोगों में चुनाव के मतों को क्या किया जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। और यहां पे ये जो जनसंख्या शब्द लिखी हुई है, अगर आपको याद ना रहा हो और विधायक याद ना रहे हो तो आर्टिकल चौवन में बताया गया है कि विधानसभा का मतलब दिल्ली और पांडिचेरी भी शामिल किए जाते हैं, शायद आपको याद हो तो। तो मुझे दीजिएगा आज्ञा, नहीं देखा है तो वीडियो जाकर जरूर देखें, इस वीडियो को लाइक करें और मुझे दे आज्ञा। टाटा बाय, टेक केयर, हंसते रहो मुस्कुराते रहो।